कि वेलकम तू कारियर काउच वेच्छ भांकर तो जैसे कि हर हफ़ते हम आपके सामने कुछ ना कुछ न्या चीज लेके आते हैं तो इस हफ़ते हम आपको यह शेयर करना चाहते कि अब से हम स्टूडेंस का कुछ क्रियेटिव वर्क आपके साथ हर हफते शेयर करेंगे तो इसी के तहट कल टीम कारियर काउच को इन्वाइट किया गया था जागरन पब्लिक स्कूल में अज जज एवेंट एक उन्होंने और्गनाईज किया था जो की एक सौफबोर्ड वॉल आठ वर्क था जो की उनके हाउजस के स्टूडेंस ने जो की 10th, 11th and 12th के स्टूडेंस ने ये पार्टिसिपेट किया था और उनको एक रशियान यूक्रेन वर के उपर टॉपिक मिला था जहां पे उनको सौफबोर्ड क्रियेटिव उनको क्रियेटिव डिस्प्ले करना था तो ये जो कॉम्पिटिशन था ये वॉल आर्ट जनलिजम के उपर था और बच्चों ने इस पर बढ़ चर के हिसा लिया और टीम करियर काउच को इसमें बहुत जादा हम लोग प्रभाविक हुए बच्चों के जो क्रियेटिव वर्क था बच्चों का जो रिसर्ज वर्क था जो इनोवेशन था और जो टीम वर्क था वो देखके हम लोग बहुत जादा प्राउट फील किया ये कॉम्पिटिशन जो है वाल आर्ट जनलिजम को प्रोमोट करने के लिए किया गया और टीम करियर काउच ने बहुत ही अच्छे से इसको जिस इवेंट को जज किया वहाँ पे हमने देखा बच्चों ने कितनी खूपसूरती के साथ इस सौफ वोट को रिकॉरेट किया उनके टीम वर्क उनके इनोवेशन उनके रिसर्च वर्क और जिस तरीके से उन्होंने इसको सौफ वोट पे दर्शाया वो देखके हमें बहुत ही अच्छा लगा तो दोस्तों ऐसे मीडिया से जुरा हुआ और भी कारीक्रम हम आपके सामने लेके आएंगे और हर हफते दिखाते रहेंगे स्टूडेंस के ओर से जो वर्क है जो हार्ड वर्क है उनका वो हम आपके सामने और लेते रहेंगे और मीडिया कोर्सेस के वारे में और जानकारी हम आपको देते रहेंगे तो दोस्तों अब चलते हैं आज के एपिसोड में तो मुझे बोलते वे बहुत खुशी हो रही है कि आज हमारे स्टूडियो में हमने आमंत्रित किया है मिस मौसियना मिर्जा माम को जो की एक STEM educationist है जी हाँ वो first drone girl of India भी है और state and devy awardee in education innovation भी है तो दोस्तों चलते हैं शुभांकर जी के पास studio में और क्यों ना मौसियना माम से बात करते हैं STEM education के उपर तो over to you शुभांकर जी So once again I welcome you back on career couch with शुभांकर दोस्तों अचानक कोविट के दौर में हमने टेक्नीक, टेक्नोलोजी और साइंस के बारे में बातसीर करनी ज्यादा शुरू कर दिया है टेक्नोलोजी कहीं न कहीं हमारे ग्रिप के बाहर आके अचानक हमारे सामने आ जाता है और आज हम पूरा पूरी dependent है चाहे वो शिक्षा कर दौर हो, चाहे हो हमारे ओफिशिल काम करने का तरीका हो यह सब अब टेक्नोलोजी की बैस जादा हो गया है कहीं न कहीं हम लोग लैप्टॉप से जादा जुड़ गये, मॉबाइल से जादा जुड़ गये लेकिन बात तकनाज… जब हम टेक्नोलोजी की करते हैं तो यह तक सिमित नहीं रहती है कुछ टेक्नोलोजी ऐसे हैं, जैसे ड्रोन टेक्नोलोजी, जैसे हम लोग का भी बायो टेक्नोलोजी जिन technologies को हम लोग कई तरीके से आज हम बहुत तेजी से development करें ये समझ चुके हैं कि अब आने वाला जो दौर है इसके बगएर हम नहीं रह सकते इसी के चलते education से जोड़ी एक नई technology सामने है stem technology क्या है stem technology ये तो अभी हम अपने guest से सुनेंगे लेकिन एक चीज बता दूँ इस तक्नीक के सहरे जो education प्रणाली है जो शिक्षा प्रणाली है उसमें बहुत बढ़ा तर्बदलाव आ रहा है इस बदलाव को लाने के लिए बच्चों में ताकि वो तक्नीक को अपने हाथ से समझ सकें खुद करके समझें उनका foundation कितना strong हो जाएगा इसके उपर आज ज्यादा काम किया जाए है तो आई ये चलते हैं मौसिना मिर्जा जी के पास आप उनसे जानते हैं STEM technology आकि रहे गया मौसिना जी Career Couch के इस platform पर आपका बहुत बहुत स्वागत है Thank you so much Shubhankar Ji for inviting me in Career Couch Thank you मौसिना जी मैं जानना चाहूंगा सबसे पहले कि ये जो STEM technology जिसको आप पहले लीड्स में थी वहाँ पे आपने STEM technology को समझा उसके बाद आप इसे लेके भारत तक आई यहाँ पे आप इस technology को जो है आप हर एक संस्था तक पहुचानी का आपका प्रयास है क्या है यह STEM technology? So Shubhankar Ji STEM education or STEM learning is science, technology, engineering and mathematics और इसमें एक new subject भी आड़ हुआ है art So now STEM is STEAM That is science, technology, engineering, art and mathematics So जब हम बात करते हैं STEM education की So STEM education, innovation in education, project-based learning go hand in hand Okay, okay So this is the project-based learning that you have been told So now lab-based things will become more of a lab-based, the kids will be able to do it with their hands Then we will understand that, if I am right Masinah Ji, so for this, the labs were also done before The labs were also done before, they were also done before in the laboratories So what would this be a new thing happen to you? So if you are talking about physics, chemistry, labs, then there was a pre-defined curriculum The kids went to go, attempted the practical, and came to go When we talk about STEM education, we talk about research and technology and R&D labs Where the kids go and create themselves, think and create themselves related to their topic, related to their subject Okay So this is what is going to start from pre-school, where is it? What level is it starting from? So STEM education is not a new topic, as I have already told you This is very early, but this is now focused on India And perhaps we can say that COVID is a blessing in a disguise When we have come to understand it more important So STEM education or project-based learning When we talk about STEM education, this is a very initial stage So I think the pre-primary stage is the best stage, where we start learning and education Let me tell you one thing, because you have studied in LEADS and post-graduation You have also studied in LEADS and post-graduation How much is it showing the importance of this technology? As I said, this is also a very new concept in India And there is also a lot of research on it And as an educationist, this is the responsibility of all the educationists To take the innovative practices to the school If we talk about the international level, this has been incorporated in the school But now it has been incorporated here I think, as many schools, they are trying to find R&D labs, Futuristic labs, Drone Robotics labs So I think, this is a very interesting thing in the interior We are not talking about urban schools If we talk about interior schools, this is also the technology and learning I would like to give a very small example I want to give people a specific example In COVID, there was a girl's school school in COVID, where they were STEM education Where girls were learning STEM education So they created a waste management system in COVID They created a waste management system in COVID And in that waste management system they added a great thing about the people तो वहांपे गायंगा गाबिच फेकने कभीन, क्यों मतला इतना एफर्ट्स लेंगे वहां टो उन लड़कियों थै उस वेस्ट मैनेजमेंटल के वाइटश मेंगें away त्वेस्ट था स्व रूटराइज कर दिया विछ कहा। पहकते थे क्योंकि जैसे ही वो उसके अंदर कुड़ा डालते थे उनका वाइफाइ रूटर जो था वो बूस्ट हो जाता तो उने फ्री वाइफाइ मिलनी लग दी तो यह एक रिसर्च एंड डेवलेप्मेंट है जो बच्चों ने किया सिर्फ स्कूल गर्स ने किया और यह वाइन इंड़े एक रूलर एरिया में मतलब रूलर साइड ओव सिक्किम जहां पर फार्मर्स की बेटियां थी और उनको इनको सोलर एनरजी वहां पर एलेक्टिसिटी की बहुत जादा प्रॉबलम थी तो उन्होंने सोलर एनरजी के बारे में अपने स्टेम एडूकेशन म पढ़ाता तो उन्होंने उस सोलर सिस्टम से एलेक्रिसिटी जनरेट की अपने पेरेंट्स के लिए तो यूनों और आप वो लोकली वहां के जो डिस्टिब्यूटर से उनके साथ उनका टाइब भी हो गया और वो सोलर एनरजी पे वो गल्स जहां जो सिर्फ ग्रेड नाइ मुझे जहां तक पाता है आपका शायद को प्रोजेक्ट जो है वो नासा तक में सेलेक्ट हुआ था चार सो दो लोगों ने प्रोजेक्स पने डाले थे उसमें साथ काुट की अभी अठर वहां गर्वे अराक को मुझा मिला कि अप नासा में जाक के बाकाईदा ऐकर उस प कितना दूर है मैं दूर तो नहीं बोलूंगी इंडिया बहुत प्रोग्रेस कर रहा है और आइ थिंग जो लास्ट टू यहर्ज में जो हम लोग ने एडुकेशन सिस्टम में चेंजेस देखे हैं वो एक आउस्टेंडिंग यूनो प्रोग्रेस है तो इंडियन कहीं किसी से भ स्टेम एंड स्पेस के उपर कोई प्रोगेक्ट भेजना था तो घो हमारा बाद में गूगल कर के भी देख सकते और उसके तो अगर हम इस बैक्टीरिया को स्पेस पे भेजे तो वो कैसे स्पेस डेब्रीज को खतम कर सकता है एक बहुती फ्यूचर का एक बहुत बड़ा थ्रेट है स्पेस डेब्रीज और अभी तक हम यह नहीं जान पाएं कि यह थ्रेट किस तरह जहें वो हमारे मदर अर्थ को एफेक्ट करेगा और इसके लिए बहुत सारी ओर्गनाईजेशन जैपनीज और यूएस ओर्गनाईजेशन जहें स्पेस डेब्रीज के ऊपर वर्क कर रहे हैं तो as a school mentor and team हमने इस प्रोजेक्ट को भेजा और जो हमारे टीम मेंटर्स थे टोनी एंटोनी लियो जो एक बहुत ही फेमस एस्ट्रोनॉट्स है सारा मरे स्पेस साइंटिस्ट है जिनके अंदर में हमने यह पूरी ट्रेनिंग ली वो उनको यह मेरा प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छा लगा कि हम अगर इसको इस पेस पे भेजे तो हम बहुत मैक्सिमम लेवल पे स्पेस डेब्रीज को खतम कर सकते हैं और शायद यह थोड़ा सा यूनीक प्रोजेक्ट था इसलिए हम वो इंडिया सेकेंड टोफी ले कर आए और इस टोफी की वजह से मुझे देवी ला सकती हूं अपने स्टुडेंट्स को स्टैम के साथ इनोवेशन के साथ जो हमारा फ्यूचर है उसके साथ जोड सकती हूं बहुत बढ़ी है मौसे नजी वाकई जितनी तारीफ कीज़े अपनी काम है आपको जितना सम्मान मिले उतना काम है लेकिन उसी के साथ मैं जानना छो बाहत़ जो क्या इस बैक्टेरियों के सितमाड । लो प्लास्टिक या था उसके सितना झाल्न हरे इस जाहिंए प्लास्टिक आंडाया की अर्यूश साथ हमे बहुत सारे प्रिकॉशन sprang स्थ्टें आप ऐसा इंगे क्या व्मन हेल्थ की अग Ш characterized samemont लियूशन के घ्टीन लेने पड़ेंगे, बट अगर हम प्लास्टिक की बात करें, तो I think एक बहुत बड़ा चेंज आ रहा है, लोग अवेर हो रहे हैं, वो प्लास्टिक के यूजज को कम कर रहे हैं, लोग अब बहार से मिनराल वाटर बॉटल लेने के बजाएं, अपने बैग में वाटर बॉटल कैरी करके जाते हैं, बहुत सारी I think organizations हैं, NGOs हैं, schools हैं, students हैं, young generation हैं जो इस पे work कर रही हैं और एक awareness लेके आ रही हैं क्योंकि अगर हम sustainable development goals की बात करें, अगर हम SDGs की बात करें, बच्चे climate actions के बारे में पढ़ रहे हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं कि अगर हमने इसको आज नही के आ रहे हैं बच्चों के अंदर और स्कूल और बच्चे इस पर वक कर रहे हैं, तो जैसे आपने बता है कि Japan इसको पर काम कर रहा है, इस पर तयार किया जा रहा है, इस डीजी के बारे में आपने बात की, कि भई सस्टेनेबल डेवलप्न गोल्स जो सेट की जारी हैं, उस इसी को आगे हम ले जाते हुए, जैसे कि आपने बता है, स्टेम टेक्नोलोजी को, यह जो एक अपने पेडागोगी में भी उसको शामिल करने के कोशिश की, जहां पे भी आप गए हैं, जिन संस्थाओं के साथ जूड़ें, एक सवाल जरूर में अपसे पूछूँगा, थ यह बात उनको कन्वेंस करना इससे भी ज्यादा मुश्कुल है, तो कहीं न कहीं आप बड़े-बड़े संस्ताओं से जूड़े रहे हैं, आप मिशनरी स्कूल से भी जूड़े, आप कुछ प्राइवेट संस्ताओं में जा रहे हैं, आपको नहीं लगता है कि उहां का मैने हमें अल्रेडी मिल चुका है, क्योंकि जब कोविट के टाइम, हमारे जो बच्चे थे, जो टीचर्स थे, वो टीचर्स जिनको, I think, मोबाइल टेकनोलिजी या लाप टोप टेकनोलिजी के बारे में कुछ नहीं पता था, उन्होंने भी अपने आपको अपग्रेड किया, व वो वर्च्वल मोड में आए, वर्च्वल के बाद हाइबरिड मोड में आए, और I don't know कि वो कब फिर एड टेकनोलिजी से जुड जाएंगे फिर से, तो एड टेकनोलिजी जो हुए है, वो हमारी लाइफ का एक पार्ट बन चुकी है, चाहे वो टीचर्स हो, वो स्टुडे भी बोला था, Blessing in Disguise, तो ये मेरे लिए तो सच में बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, क्योंकि मैं बहुत ही, as a teacher, मतलब मैंने अपनी करियर को स्टार्ट किया था, as a teacher, तो मैं हमेशा एक out of the box teacher रही हूँ, जो से books तक ही सिमित नहीं रहती थी, अपने बच्चों को लेके मैं बाहर जाती थी, बाहर उनको, you know, की nature एक बहुत बड़ी हमारे लिए खुद book है, तो मैं उनको उनसे सिखाती थी, तो I think ये जो innovative practices है, ये मैं अब बहुत अच्छे से implement कर सकती हूँ, क्योंकि हर school, हर education, organization इस चीज़ को समझ चुकी है कि EdTech कितना important है, technology is around us. बिलकुल, मौसिरा जी माफ करिएगा, जब आप EdTech की बात करते हैं और जब आपने technology के बात की, कहीं न कहीं आपने एक बात और भी कही थी, कि your person जो की mobile phones को उसका इस्तेमाल जो है, आपने schools के अंदर इसको आपने promote किया, जबकि एक बहुत बड़ा segment, कई programs TV पे चलता है, ज बच्चे जो over dependent है, आज मोबाईल के उपर, मोबाईल छोड नहीं पाते हैं, जो धीमे धीमे एडिक्शन का रूप ले चुकी है, तो पेरेंट्स तो अलड़ी इन्स चीजों से परिशान है, कई स्कूल के टीचर्स परिशान है, ऐसे कई केसे सामने आ रहे हैं, जहां मोबा अगर हमारा यूनिवर्स देखिए तो उसमें एक बैलेंस की जरूरत है, अगर हम एड टेक की बात कर रहे हैं, बच्चों को मोबाईल टेक्नोलजी सिखाने की बात कर रहे हैं, तो वहां भी एक बैलेंस की जरूरत है, अब्जरवेशन मॉनिटरिंग इस रिक्वायर्ड, चाहे वो घर पे पेरेंट्स की तरफ से हो, या स्कूल में टीचर्स की तरफ से हो, अफकोस अगर बच्चा मोबाईल स्कूल में लेकर आ रहे हैं, तो हमारे इन बिल्ड ऐसा सॉफट्वेर होने चाहिए, जहां पे हम कुछ साइट्स को उनकी ब्लॉक कर सकें, उसको हम पू बालेंस करना जरूरी है, I think वहां पे हम बच्चों के साथ पेप टॉक कर सकते हैं, कि कितनी और कहां तक जरूरत है मोबाईल को सीखने के लिए, it is just an instrument to learn new things, इसको हमें एडिक्शन के लेविल तक लेकर नहीं जाना है, तो I think, माफ करीगा, लेकिन जो प्रश्न है, वही है, हमारी जिंदगी में दोस्तों सबसे पड़ी जो समस्या है, वह है बैलन्स बनाने की, बैलन्स को समस्ते समस्ते हमनों क्यों निकल चुके होती है, हम बड़े जो हैं, जो एडल्ट हैं, आज हम लोग ने एक दुनिया देख देखेंगे, धीमेदी में मेरे ख्याल से ये कहा जा रहा है, डॉक्टर्स कहा रहे हैं कि जो नेक्स जो एवालुशन है, वो मरे स्पाइन को कहीं न कहीं टेडा कर दे रहे हैं, क्योंकि हम लोग कंटीनियोस ऐसे करके देखते जा रहे हैं, तो नेक्स एवालुशन इस वी यह सब कोशन हैं, यह सब ब्रश्ण हैं, बात यही है कि बैलन्स को बनाया जाए, तो कैसे बनाया जाए? महसीन जी एक चीज, मैं यहां पे आपको थोड़ा सा इंटरफेर करना चाहूंगी कि बैलन्स कैसे बनाया जाए, इसके लिए पेरेंस को और टीचर्स को खुद करने होंगे जैसे कि अगर वो डाइनिंग टेबल पे बैठे हैं अगर वो खुद भी मोबाइल एक हाथ में यूज करके खाना का रहे हैं तो वो बच्चों को क्या लेसन दे रहे हैं तो हमें राइट टाइम पे राइट इंस्टुमेंट्स को यूज करने का जब हम खुद एक रोल प्ले करेंगे उनकी लाइफ में उनके लिए एक्जांपल बनेंगे तो आइटिंग वो भी उसको अपनी लाइफ में इंप्लिमेंट करेंगे तो बैलेंस का मेरा मतलब यही था कि शायद एजने एल्डर्स हम पहले वो खुद अपनी लाइफ में इंप्लिमेंट में भी वह उससे कुछ पढ़ रहे हूं कुछ एजुकेशन ले रहे हूं तो आइधिंग आम जज नहीं कर सकते कि वह मोबाइल सिफ इंटेंटमेंट के लिए देख रहे हैं कि अगर बैलेंस हो और पेरेंट्स और जो टीचर्स हैं उनके उपर यह बहुत बड़ी रिस्पॉंस पर ठीक है कर बैलेंस अगर मेंटेंट कर सके तो सारी चीजे सही तरीके से चल सकती है लेकिन अब हम आते हैं एक बहुत बड़े पॉंट पर जो कि शायद आपका फोटे रहा है वो था ड्रोन टेकनालोजी और रोबोटिक्स राइट आपने drone technology और robotics को बच्चों बच्चों तक पहुचाने की कोशिश किया आपका ये मुहीम रहा जो बच्चों ने बहुत सरा बहुत पसंद किया कहीं पे चार बच्चों से आपने शुरुआत की और वहां पे फिर जड़ी लग गई लाइन जो लगी रहती है कि भई वहसीना जी कुछ हमें भी कुछ बताएं इसके बारे में बच्चे उसके साथ जुड़ना चाहते हैं ये अपने आप में बहुत अच्छा मुहीम है इसके बारे में कुछ बताएं इसको आप कैसे बढ़ाना चाहते हैं कैसे ये बढ़ सकता है So Drone Technology और Robotics ज़हे वह Kemal ही पारथ है जब हम साइंस की बात करते हैं तो science मतलब कि वह different experiments पे एक्टिविटीज पे बात कर layer जब हम technology और engineering की बात करते हैं तो उसमें robotics और Drone technology आती है मैं बस बहुत चोट ऐसक्जामपल देना चाहूंगी कि अगर बच्चे द्रone टेक्नोलीजी अपने स्कूल में सीख रहे हैं, तो वो द्रोन टेक्नोलीजी से सॉफ्ट्वेर अपने में डाउनलोड करके मैपिंग सीख सकते हैं. अगर उनको angles learn करने में difficulty आ रही है तो वो drones के तुरू अपने angles को learn कर सकते हैं वो drone technology से pendulum art बना सकते हैं तो it's not necessary के वो खाली science stream के हैं तो ही drone technology use करेंगे even अगर वो humanities से हैं, commerce से हैं तो भी वो drone technology को और robotics को अपनी life में ला सकते हैं Technology जो है वो हमारे हर तरफ है जैसे मैं बार बार बोलती हूं and the time is not far from cleaning from arteries to cleaning our toilets will be done by robots ठीक है तो हमें इस चीज के लिए prepare हो जाना है आज की generation जो है वो इस चीज को जान रहे है कि यह हमारा future है artificial intelligence हमारा future है और I think अगर वो अपनी life में यह सब चीजे implement कर रहे है तो as a teacher as an educationist हमें उनको सिफ सही रास्ता दिखाने के जरूरत है जो जैसे जैसे आपके करीब आती जाएंगी उतना ही ज्यादा ना आप उससे चुड़ते चले जाएंगे और आपको पता चलेगा कितना attractive line है कितने आयाम खुल जाते हैं इससे कितने और opportunities की जड़ी लग जाती है सामने वह सही बात है आपको तो पता होगा अटल लैब हर जगे हर स्कूल में एक ग्रांड दिया जा रहा है उसके माध्यम से यह प्रयासी शायद सरकार का यह था कि टेकनोलोजी को जो है टकनीक को जो है वो बच्चे बहुत असानी से उसको अड़ाउट कर सके अच्छा यह आपको नहीं लगत सब कुछ बहुत अच्छा लगता है लेकिन कहीं न कहीं बहुत एक महंगा शौक है इस शौक को पूरह करने के लिए माभाप के पैसे और भी लग जाने है तो इसको कहीं न कहीं से इसको क्या आसान किया जा सकता है जो हमारी अटल इनोवेशन लैब्स या टिंकरिंग लैब दे रहा है कि हमें इसके लिए expensive products और expensive accessories की जरूरत नहीं है I think हम घर के resources से भी कुछ ना कुछ बिल्ड अप कर सकते हैं जैसे कि मैंने अभी आपको example दिया था waste management का तो वो बच्चों ने बहुत ही simple तरीके से बहुत ही कम लागत के साथ उसको you know build किया अभी जैसे कि एक अभी थोड़ी दिन पहले एक स्कूल का एवेंट जच कर रही थी तो उसमें एक बच्चे ने बायो ग्यास प्लांट बनाया था और वो रेली प्राक्टिकल मॉडल था और उसमें कुछ ने यूज किया था सीव दफ्ती और डिफरेंट पुराने घर के पाइप्स और उसके अलावा कुछ भी उसके अंदर यूज नहीं था I think hardly 400-500 रुपए कि उसमें कीमत होगी और वो एक वर्कबल बायो गैस प्लांट था तो I think अगर बच्चों में इंट्रेस्ट है उनको सही रा मिल रही है सही ट्रेनिंग मिल रही है तो जरूरी नहीं है कि बच्चे के पास फ इनोवेटिव माइंड्स बैट हैं और क्योंकि जो हमारी इंडिया है इसा वन अफ दी लाज़ेस्ट कांट्री इन द वर्ल और 26 परसेंट पॉपलेशन जो है वो 0-14 एर्स की एज के अंदर आती है और 0-14 एर्स जो है वो स्कूल के अंदर है तो यह as a human as a teacher यह मेरी बहुत बड़ी responsibility हो जाती हम 26 परसेंट पॉपलेशन को इंडिया की रिप्रेजेंट कर रहे है और अगर हमारी 26 परसेंट पॉपलेशन जो कल हमारा फ्यूचर है वो अगर टेक्नोलोजी से यू नो प्रोफेशनल होगी उसके अंदर इनोवेटिव प्राक्टिस होगी वो जी उसके बाद तो alpha, beta, gamma पता नहीं क्या क्या तो यह जो generations के लिए जो हमारी जो preparation है आज के दिन से जो हम एक कोशिश है कि आगे आने वाली जो हमारी जो जनसंख्या होगी वो एक पड़ी लखी जनसंख्या होगी उनको पता रहेगा कि सही और गलत क्या है वो अपना करियर बनाने के लिए किसी और के उपर dependent नहीं होगे वो खुद से एक independent करियर को डिजाइन करने के लिए सक्षम होगे ऐसी एक दुनिया का सपना हम सब देख रहे हैं तो दोस्तों ये थी मैस मौसीना मिर्जा जी जिनोंने अपने बहुत busy schedule से हमारे लिए समय निकाला और आज प्राने वाला जो यूग है वो एक सुनहरा अफसर भारत में खोज रहा है तो बहुत बहुत शुक्रिया मौसीना जी आपने पने busy schedule से हमारे लिए इतना समय निकाला और आपने हमारे दर्शकों को बताया कि STEM technology कितना बड़ा एक सुनहरा अफसर आज हमारे देश के लिए ल यह जब technology को अपने हाथ में लेते हैं जब science को अपने हाथ में एक प्रयोक्षाला के तोर पर देखते हैं तो भारत एक स्वर्णिम यूग की तरफ देखता है आशा करता हूं कि इस technology के माध्यम से और मौसीना जी जैसे ऐसे कई किरदार हमारे समाच को ज़ूरत है जो कि भा वाकई तकनीक से भरपूर दुनिया की तरफ ले जाए इसे आशा के साथ आज एपिसोड हम यही पर समाप्त करते हैं प्लीज अगर आपको इस technology के बारे में कोई भी details चाहिए या आपको ऐसे किसी course के बारे में जानना है जहां पे आप STEM technology या drone और robotics के बारे में जानकारी हा मैं एक बार फिर से बता दू करियर काउज गुरू आपके शहर में आचुका है और अब कई शहरों तक हम अपने पंक पसार रहे हैं तो बहुत जल्दी हम आपके शहर तक भी पहुंच रहे हैं तो हमसे जुड़े रहिएगा और देखना ना भूलिए करियर काउज वे शु जा Jeżeli जिएलिए सकते कैसा इड़े खियर में खिब आपके हैं तो हुझे एां पगए़गों भी प्रष यदके कि काउश झाल झाल